तो दोस्तो इस समय के पहले बड़ी अपडेट हम आपके सामने रखेंगे और आपको बताएंगे कि 23 जनवरी के दोस्तो यूपीटेट की परिच्छा हो पाएगिया नहीं। जिया दोस्तो एक और बड़ी अपडेट आ रही है, एक और दोस्तो पेपर की बहिया डेट 23 जनवरी 2022 पढ़ चुकी है, पूरी अपडेट को हम आपके सामने रखेंगे और उसके बाद बात करेंगे, 2019 बैच के लिए दोस्तो कुछ बड़ी अपडेट है इसको देखेंगे, नए सिच्चक बर्ती में किसी मिलेगा मौका, जी आ दोस्तो क्या 2019 बैच के छातर नए बर्ती के लिए इलिजबल हो पाएंगे, या बाहर हो जाएंगे, फेल चातरों के लिए दोस्तो क्या कबर पूरी अपडेट को देखेंगे, उसके बाद दोस्तो बात करेंगे जो हमार मोड में कोसित किया गया था, तो क्या दोस्तो ऐसा 2019 बैच के छातरों के साथ नहीं हो सकता है, अगर online result नहीं आएगा तो कुल मिला के आप यह मान के चलिएगा, offline result तयार करने में ज्यादा समय लगेगा, और उसके बाद जो नई भरती का पूरा मामला है, इसको भी हमें यह यहाँ पर थोड़ा ध्यान में रखना है, तो जरा दोस्तो पूरी अपडेट को यहाँ पर हम देखते हैं और समझते हैं कि अभी क्या-क्या होने वाला है, और देखिए और बड़ी अपडेट है आपके सामने रख दे, seated 2021 admit card कैसे download करना है, तो फिलाल दोस्तो हमने comment box में इ आपको अपना डेटा बर्थ, ठीक है, आपको अपना डेटा बर्थ, ठीक है, आसानी साब अपना admit card डाउनलोड कर सकते हैं, उत्तर परदेश में साथ चरडो में ही चुनाव कराने की तयारी है, जिया दोस्तो जब चुनाव का मुद्धा आप समझते होंगे, तो एक बात आपके समझ में आ रही होगी, अचार सहीता कब लागू की जाएगी, अचार सहीता आने के बाद, लागू करने के बाद मतलब ये समझ लीजे, उसके बाद तो नई भरती का notification नहीं आ सकता, तो कोल मिला कि नई भरती का जो notification है, अचार सहीता लागू होने से पहले, सरकार को जारी करना पड़ेगा उसके बाद एक और दोस्त। बड़ी update उसके बाद दोस्त एक और बड़ी update को आपके सामने रखेंगे कि परसधी विद्यालेों में जल्द हूगी चौकिदारों की तैनाती जिएां दोस्तों चौकिदार की क्या update है पूरी अप्डेट आपके सामने रखेंगे फिर एक और अप्डेट बेसिक सिच्छा मंत्री के इस जवाब से नराज बे 69 जार सिच्छक भरती के बेरती प्रदर्शन के दोरां दोस्त पुलिस से गुत्थम गुत्था धक्कम दुख्की पूरी अप्डेट को आपके सामने रखेंगे क्या दोस्तों माम्ला है जी या दोस्त आपको बता दे आराचछट का जू विबाद है अभी वो खतम नहीं हुआ ठीक है न तो क्या दोस्त योगी सरकार आराचछट मुद्दे को खतम कर पाएगी या दोस्तों मामला सुलज पाएगा पूरी अपडेट को आपके सामने रखेंगे जब आरचछड की बात होती तो आप लोग अगर OBC के चात्र हैं तो भाईया आपके लिए मामला काफी जाता गर्मा गर्मीक हो जाता OBC यह SC के टेगदी का चूँकि आगे चलकर आपको भी आ 18 दिसमबर 2021 साथ सुबेश लेकर राब तक की बड़ी अपडेट को और कुछ अपडेट 19 दिसमबर की इस वीडियो में देख रहे हैं तो एके करके दोस्तों आज की अपडेट को देखेंगे पहले चले दोस्त बात हो जाए 79 जा सिच्छक भरती का जिया दोस्त यह आपके स प्रदर्सन किया प्रदर्सन को लेकर उनकी पुलिस से काफी धक्कम दुक्की गुत्तम गुत्ता भी हुई अभियर्तियों को उठाने पहुचे पुलिस वालों को भी दोस्त अभियर्तियों ने जकर लिया अंत में सभी अभियर्ति हिरासत में लेकर पुलिस लाइन भेजे गये आरचट पीडिस अभियर्टियों का कहना था कि इस भरती में OBC को 27% की जगह मात्र 3.86% आरचट दिया गया है तता SC वर को इस भरती में 21% की जगह 16.6% आरचट दिया गया है तो दोस्तों आप अंदाजे लगा सकते हैं OBC केटेगरी का जो आरचट है 27% लेकिन मिला कितन 3.86% तो कितना बड़ा गोटा आला है आप यहां से समझ सकते हैं SC केटेगरी में 200 गोटा आला यह है जो कि आपके सामने है तो कुल मिला कि आप यह समझे ओपीजी वर्ग को इस भरती में उनके कोटे की 18598 सीट में से मात्र 2637 सीट ही दी गई है जो पूरी तरह से गलत है उ इसिक सिच्छा नेमा वली 1981 तथा आरचण नेमा वली 1994 का उलंगन हुआ है अभियर्थियों का कैना थे कि 29 अप्रेल 2021 को इस भरती में राष्टी पिछड़ा वर्ग आयोग ने भी गोटाला मानते वे अपनी एक रिपोर्ट जारी किये इसलिए उस रिपोर्ट को लागू कि जाये तथा राष्टी पिछड़ा वर्ग आयोग के सभी सिकायत करताओं को नयायत दिया जाये अभियर्थियों में इस बात को लेकर भी ना राकिये थी कि मंत्री ने सदन में कहा था कि उन्हें आयोग की रिपोर्ट नहीं मिली जबकि 8 मैने पहले ही यह 200 रिपोर्ट आ च सूत्रों के मुताबिक आयोग ने चुनआ कारक्रेम को लेकर जो योजना बनाई है उनमें उत्तर परदेश में साथ चरडों में चुनआ कराए जा सकते हैं वर्ग से 2017 में उत्तर परदेश में साथ 5 चुनाव कराये गये थे गोवा उत्रागंड में एक एक चरण में चुनाव होंगे वही मड़ीपूर और पंजाब में दोस्तों दो चरणों में चुनाव कराये जा सकते हैं 2017 में पंजाब में एक चरण में ही चुनाव हुए थे तो दोस्त यह अपडेट है उत्तर प्रदेश चाहों से पहले चुनोव प्रक्रिया पूरी करने की तयारी है तो यह दोस्तों बड़ी अपडेट है और आपको बता दे कोरोना की जो तीतरी लहर है जो की काफी जादा मतलब साब ही के 28 नॉमर को जो हमारी परिच्छा रद की गए थी एक मैने के बीतर का मतलब होता है कि मैक्सिमम जो टाइम लगना चाहिए तो वो 28 दिसमबर तक लगना चाहिए था लेकिन दोस्तों अब यह पेपर काफी जादा डिले माना जा रहा है और यह मान के चलिए जाज के शात्रों को मौका तब मिलेगा जब दोस्तों हमारा 4th का रिजल्ट आएगा 4th रिजल्ट को लेकर दोस्तों अभी तक कुछ भी क्लियर अपडेट नहीं है एक हपते के दोस्तों बात यही आप बारबा सुनते आ रहे होंगे कि रिजल्ट एक हपते के अंदर जारी होगा उसके अबाद 3rd semester promote का result अगर offline जारी होता 3rd और 1st semester का result तो इसमें भी ज्यादा समय लग सकता है देखें चतुर समिश्टक जब result गोसित होगा जिन बच्चों की बैयक आगी वो बच्चे दोस्तो पहले मांग करेंगे की rotor का अविदन की प्रकृयाझ जलते-जलत कराएजाए जबativity का दोस्तो प्रोसित पूरा हो जाएगा तब हो सकता है दोस्तो की ठ्रड समिश्टक प्रमोट का result पर समिश्टक प्रमोट का result गोसित किया जाए और इस वीडियो में दोस्त एक और जो महत्रपूर बात है कि चलिए रिजल्ट तो आजा कि लेकिन डेट सीट क्या होगी परिच्छा की जी आँ दोस्त जिन बच्चों की बैक लग गई है तो सभी बच्चों को इंतजार है कि बैक पेपर डेट सीट भी तो आनी चाहिए ठीक है तो जो भी अपडेट आए कि बैक पेपर डेट सीट को लेकर वो अपडेट भी हम आप तक पहुचाते रहेंगे फिलाल आपसे बस यह यह कि आप लोग परिच्छा की तयारी अच्छे से करिए लापरवाई मत करिए अगर आपका सीटेट का पेपर पड़ा है तो सीटेट की तयारी दोस्तों बहुत ही अच्छे से आपको करना है छोटी सी भी दोस्त गलती होगी CETAT को लेकर तो paper आपका खराब हो सकता है बाकि जो भी update आएगी CETAT 2021 को लेकर उस update को आप तक पहुचाएंगे और DL8 2019 बेच की भी update आप तक पहुचाएंगे बाकि दोस्त जो promote का मुद्धा था जरा आपको पहले हम clear कर दे अगर आप 2nd semester का मतलब आपने paper दिया है या आपको promote अभी तक नहीं किया गया तो simple थी बात है उम्मीद दोस्त अभी तक आईए कि आप लोगों का 3rd semester का exam कराया जाएगा क्योंकि अभी तक promote को लेकर कोई भी notice नहीं आईए तो फिलाल आप लोग 3rd के साथ 4th दोनों की तयारी कर सकते है क्योंकि देखे आपके पास दो ही विकल्प या तो संगर्स करिए या तो 3rd semester का paper दीजे ठीक है जब बात संगर्स क्या आती धरने क्या आती तो बच्चे कठ़ हो नहीं पाते तो simple थी बात है कि आपको फिर 3rd का ही paper देना पड़ेगा ठीक है समय कम है और आपको बता दी इस समय परिच्चा की date street तो जलते जल जारी करवाना भी बहत जरूरी है क्योंकि जिन बच्चों की back अभी 4 semester में लगेगी उनको जलते जलत मौका मिलेगा ताकि वो बच्चे अपनी back clear करें और नई सिच्चक बरती के लिए eligible हो सके और सबसे बड़ी बात वीडियो के आंते में दोस्तों जाते जाते कि clear दोस्त यही हो रहा है कि अब नई सिच्चक बरती का notification आने में बहुत ज़्यादा दिक्कत आ सकती है इन केस अगर vacancy notification आ गया तब भी दोस्तों 2019 बैचले सबसे बड़ी दिक्कत आए कि टेट की परिच्चा ना तो यूपी टेट का पेपर हुआ ना तो सीटेट का और सीटेट का पेपर दोस्तों हमारा 13 जनवरी तक चलने वाला था लेकिन 16 दिसंबर और 17 दिसंबर का जो पेपर कैंसल हुआ उसके चलते दोस्तों अभी इस डेट को भी आगे बढ़ा दिया जाएगा कुल मिला कि आप यह मान के चलिए कि पेपर 13 जनवरी के बाद भी करा जाएगा मतलब जो सीटेट का पेपर पहले एक दिन में दोस्तों हो जाता था जिसमें नॉर्मलाजेशन की कभी नौबत ने आई अब उस सीटेट में दोस्तों आपको धेड़ सारी दिक्कतों का सामना करना पड़ेगा और याद रहिए नौर्मलाजेशन से कभी आप कुस मत होईएगा सबसे खराब चीज़े नौर्मलाजेशन ही होता है ठीक है कभी कभी दोस्तों आप लगेगा कि हार 90 नमर पाकरम पास हो रहे है पता चला नौर्मलाजेशन यूज हो गया 90 से आप पहुँच गया 85 नमर पे तब बताईए उस नौर्मलाजेशन वज़े से आपको फेल होना पड़ सकता है किसमत अच्छी रही तो हो सकता है कि भाई आप किसमत अच्छी भी हो सकते ऐसी बात है अगर माल लेते आप 85 नमर पारे नौर्मलाजेशन हो गया जनरल कटेगरी की छातर आप 11 में नमर पहु पड़ी क्योंकि भाई पेपर एक दिन तो होना नहीं लगातार होना है हो सकता है किसी बच्चे का पेपर आसान किसी का कठीन आ जाए तो वो दिक्कत दूर कनेकले नौर्मलाजेशन का यूज होता है इससे अच्छा दोस्त यहीत है कि सीटेट को पेपर अपना ऑफलाइन क किसी का दोसो सीटेट तो भाईए सीबीसी वाली एक रुपए तो किराय देंगे ने बारास रुपए अपना उधर खाली है उसके बाद बच्चे आने जाने का जो खरता हो रहा है खर्चा कम सकमने तो दो जाता ही होगा सभी बच्चों का तो सोच लीजे कि अच्छी खासी कमाई हो रही है और कुछ है नहीं बाकि जो भी PNP सबडेट आगे आप तक पहुंचाएंगे डेट सीट, रिजल्ट, सीटेट, यूपीट, एड्मिट कार्ट सब चीज कमेंट बाक्स में लिक दिया गया उसको लगातार चेक करता रही है मिलेंगे एक और वीडियो में